aap ki adalat में अगला इल्जाम।
aap ki adalat में लॉ मिनिस्टर kiren rijiju पर इल्जाम है कि ये सोशल मीडिया पर जरूरत से ज्यादा ध्यान देते हैं।
किरण जी, सोशल मीडिया पर आपकी एक्टिविटी, आपकी एनर्जी इतनी ज़्यादा दिखाई देती है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने भी कहा कि मुझे सोशल मीडिया से पता चला कि मैं उनसे बारह साल आठ दिन बड़ा हूं।
<laughs> तो अच्छी बात है ना, मेरा social media chief justice follow करते हैं तो ये तो खुश होने की बात है।
और फॉर्मर चीफ जस्टिस कहते हैं कि जस्टिस रमन्ना, उन्होंने कहा कि मैंने इनका डांस देखा और उस डांस में इतनी एनर्जी थी, हाई एनर्जी डांस था, Kiren Rijiju put Twitter on fire.
<laughs> वो गांव में जब मैं जाते हैं तो गांव का पारंपरिक हमारे वहाँ लोक गीत होते हैं, डांसेस होते हैं, तो हम लोग करते हैं। उस समय का एक तस्वीर सामने में आया, उसको प्रधानमंत्री जी ने जब फिर से कमेंट करके ट्वीट किया तो पूरा देश में चर्चित हो गई। उसी को ही लेकर के चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा है। तो
तो उसकी एक झलक हम लोग लेते हैं, डिसेंट डांसर उसे कहा है प्रधानमंत्री ने। तो ये वहाँ का अरुणाचल का पारंपरिक डांस है।
हाँ, वहाँ अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग तरीके से वहाँ सिस्टम चलाते हैं, सब अपना कम्युनिटी का जो प्रैक्टिस है अभी भी चलाते हैं।
और जो सलमान खान के साथ आप साइकिल चला रहे थे अरुणाचल में, वो कौन सा डांस था?
<laughs> वो फिट इंडिया कैंपेन जब लॉन्च किया था देश में दो हज़ार बीस में, तो उस समय फिट इंडिया को देश भर में इसको प्रभावी तरीके से कैंपेन को चलाने के लिए सलमान खान भी आगे आए और वो मेरे साथ में अरुणाचल गए। साइकिलिंग फिटनेस के लिए बहुत अच्छा है, तो एक एडवेंचर स्पोर्ट्स प्लस फिटनेस दोनों को मिलाने के लिए हम लोग ने किया था। और सलमान खान उसके लिए पैसे, एक रुपया पैसे नहीं लिए हमसे, बल्कि उन्होंने साइकिल का डोनेशन भी दिया और कुछ मदद भी किए, कपड़े भी दिए हैं।
लेकिन वो देखने के बाद लोग कह रहे थे कि kiren rijiju भी हीरो बन सकते थे फिल्मों में अगर जाते तो।
बिल्कुल नहीं, मुझे मुझे फिल्म कैसे बनाते हैं उसका अंदाज भी नहीं है। मैं तो आजकल फिल्म देखता भी नहीं हूँ। पुराने फिल्म देखते थे जब हम बचपन में, आ, ये जो वी सी आर जब आए थे तो वी सी आर में देखते थे, या तो असम में जा कर के सिनेमा हॉल में देखते थे, और हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में एक सिनेमा हॉल थे, वहाँ देखते थे। गांव में तो सिनेमा हमारे पास देखने का व्यवस्था नहीं था।
नहीं, कॉलेज के ज़माने की एक तस्वीर मेरे पास में है, आप सलमान खान की तरह शर्ट उतार के नजर आ रहे हैं उसमें।
आ, सबसे पीछे वाला।
सबसे पीछे वाला शर्टलेस। तो कभी तमन्ना तो रही होगी कि मैं भी सलमान की तरह शर्ट उतार के सिनेमा में जाऊं,
नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं मुझे तो आ, फिल्म देखने का ही सिर्फ शौक है, फिल्मी दुनिया से दूर दूर तक मेरा कोई वास्ता भी नहीं है। और इच्छा करना तो सपना हो गया, मैं सपना देखता नहीं हूँ उस तरीके से फिल्मों को लेकर के।
लेकिन कमेंट फिल्मों वालों पर करते हैं। शिल्पा शेट्टी के लिए आपने लिखा कि फिटेस्ट स्टार ऑफ बॉलीवुड,
हाँ, तो फिट इंडिया कैंपेन के लिए शिल्पा शेट्टी यहाँ आए हमारे मंत्रालय में, हमसे मिले और काफ़ी योगा को प्रमोट किया। तो सरकार का अच्छा जो प्रोग्राम होते हैं फिटनेस को लेकर के, सब स्वस्थ रहे, बीमार ना हो, देश को फिट इंडिया होगा तो फिट देश होगा। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। तो वैसे ही मैं जो भी फिल्म स्टार, स्पोर्ट्स स्टार या कोई भी हस्ती अगर हमारा सरकार का कैंपेन को साथ देते हैं तो इतना तो बनता है कि मुझे धन्यवाद जरूर देना चाहिए।
लेकिन सोशल मीडिया में यह भी बहुत चला कि आपने रवीना टंडन से कहा कि तवांग आ जाओ, मैं पूरा इंतजाम कर दूंगा छुट्टी का।
हाँ, वो इसलिए कि लोग सोचते हैं कि हमारा वहाँ होटल नहीं मिलते हैं, सोने के लिए जगह नहीं मिलते हैं, कैसे पहुँचेंगे। तो मैंने कहा कि मैं बता दूंगा कहाँ होटल है, क्या है। मैं वहाँ का एम पी हूँ, लोकल एम पी होने के नाते लोगों को आकर्षण करने के लिए कि हमारे वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए, टूरिस्ट आए, तो थोड़ा सा तो बोलना पड़ता है ना, इनवाइट करना पड़ता है। <laughs>
जनता में से लोग सवाल पूछा।
पहले आप स्पोर्ट्स मिनिस्टर रह चुके हैं, अभी आप लॉ मिनिस्टर हैं, तो अभी भी आप एथलीट स्पोर्ट्समैन लोगों से टच में हैं क्या? अभी भी उनकी हेल्प करते हैं?
स्पोर्ट्स मेरे लिए पैशन है, तो जितने जो स्पोर्ट्स स्टार है, बड़े स्टार जो ओलंपियंस है, मेडलिस्ट है, और छोटे छोटे जो खिलाड़ी है जो अभी नए नए दस पंद्रह साल हुए हैं, अभी शुरुआत कर रहे हैं, सब लोग मिलते हैं, अभी भी सब आते हैं। आजकल मेरे पास समय तो होता नहीं है, फिर भी आ, कोशिश करता हूँ कि थोड़ा पाँच दस मिनट जब मौका मिले तो उनको मैं बुलाता हूँ, आ जाइए, और कोई प्रॉब्लम है तो मेरा ऑफिस में फ़ोन करें। सरकार देखिए, मंत्रालय कुछ भी हो, हो सकता है, लेकिन कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मोदी जी ने क्लियरली कहा है कि वो कंपार्टमेंट वाइज करके अलग अलग डिपार्टमेंट नहीं चलाना है, सबको एक सोच के साथ बड़ा टारगेट को लेके चलना है। तो कहीं भी खिलाड़ी फंस जाते हैं, वीज़ा नहीं मिलते हैं, या कोई खिलाड़ी बीमार है, या कहीं खिलाड़ी को कहीं एक प्रॉब्लम में आ गया गांव में या किसी भी जगह में, तो मुझे मैसेज करते हैं, मैं तुरंत उसको जवाब देता हूँ। तो वो स्पोर्ट्स पर्सन से मेरा जुड़ना ये मंत्रालय के हिसाब से नहीं, मेरा इंटरेस्ट और मेरा पैशन के वजह से आज भी मैं जुड़ा रहता हूँ।
अभी हमारे जो पहलवान हैं, रेसलर्स हैं, जिन्होंने मेडल जीते थे, वो धरने पर बैठ गए थे, उन्होंने भी आपको अप्रोच किया?
वो झगड़ा होता है ना तो बीच में मुझे नहीं आना चाहिए, वो झगड़ा ये अलग विषय है। वो फेडरेशन और खिलाड़ी के बीच में, खिलाड़ियों के बीच में कुछ मुद्दे थे, तो मैं स्पोर्ट्स मिनिस्टर नहीं हूँ, तो ऐसा जो विषय में तो मुझे बीच में नहीं आना चाहिए।
लेकिन फिटनेस के वीडियोस आप बहुत डालते हैं, वायरल करते हैं।
वो तब के हैं जब मैं स्पोर्ट्स मिनिस्टर था और फिट इंडिया कैंपेन हम चलाते थे। आजकल तो मैं इतना नहीं करता हूँ और इतना समय भी तो नहीं मिलते ना।
सर, जैसा कि हम सब जानते हैं, आपकी बहुत सी वीडियोस सोशल मीडिया पे वायरल हो रही हैं, उसमें से आपका एक सॉन्ग भी है, तेरे जैसा यार कहाँ।
<laughs>
सर, आप प्लीज़ उसकी दो लाइनें हमें गाकर सुना दीजिए, प्लीज़ सर।
अरे ये देखिए, ये आपके अदालत है, जज साहब के परमिशन के बिना कोई गाना गाएगा तो खामखा मुझे सजा मिलेगा।
नहीं नहीं, आप जा आइए सुनाए, जनता की मांग है।
तो
जज साहब को भी शौक है आपके गाने सुनने का।
हमारे वहाँ ऑफिसर अरुणाचल के कुछ यंग ऑफिसर्स आए थे दिल्ली में, एक उनका स्वागत का कार्यक्रम था, तो उस समय एक दो लाइन हमने गाए थे। तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा याराना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। ये था बस। <laughs>
किरण जी, आप इतने ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, इतना ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, बॉर्डर एरियाज में जाते हैं, अरुणाचल भी जाते हैं, गाना भी गाते हैं, फिटनेस भी करते हैं, तो काम कब करते हैं मंत्रालय का?
फिटनेस और एक्टिविटीज़ ये भी तो बहुत बड़ा काम है। आदमी फिट नहीं रहेंगे तो फिर काम कैसे करेंगे। लेकिन ऑन सीरियस नोट, जो हम लोग गहराई से काम में इन्वॉल्व होते हैं वो चीज़ तो दिखाते नहीं है ना। जब हम बीच में गैप होकर के पब्लिक मीटिंग करते हैं या गैप टाइम निकाल करके हम एडवेंचर कुछ करते हैं, कोई प्रोग्राम जाते हैं, वही तो दिखते हैं। उस बीच में जो हम लोग पूरा डिवोटेडली फाइल करते हैं, सोचते हैं, रिव्यू मीटिंग लेते हैं, वो कैसे दिखाएंगे? हम सेक्रेटरी के साथ बहुत गंभीर चर्चा कर रहे हैं, वो कैसे दिखाएंगे? तो जो काम कर रहा होता है वो दिखता नहीं है, और जो गैप वाला पोर्शन है वो ज़्यादा दिखता है। अदरवाइज तो हम लोग अगर टाइम दिखा जाएगा, अगर मैं सोलह घंटे काम करते हैं, उसमें इवेंट और लोगों से मिलना और पब्लिक मीटिंग जाना वो थर्टी परसेंट होगा, सेवेंटी परसेंट मंत्रालय का काम और इंटरनल पार्टी का या जो घर में मिलने का काम होता है वो।
आपके इतना बिजी रहने से किसको सबसे ज़्यादा परेशानी होती है, उसकी एक अवेयरनेस मैं आपको दिखाना चाहता हूं।
How can that be, Papa? My grandparents even doesn't come.
Oh,
They live in far village, rich house.
oh. All right, I'll try to come. I'm so busy these days. What to do?
You have office, but still you say to I'm your uh, your boss that I'm just giving just I have to come to my daughter's school.
वो कह रही है अपने बॉस से कहिए आपको थोड़ी छुट्टी दे दे ताकि स्कूल जा सके उनके।
वो ये थोड़ा पुराना चार साल पहले का है। एक्चुअली मैं बेटी का ग्रैंड पेरेंट्स डे कुछ होते हैं, मैं तो स्कूल गया नहीं था, तो उसमें टीचर ने उनको कहा कि स्कूल में लेके आए पिताजी को। तो दो तीन दिन से मुझे कह रही थी कि आप स्कूल चलना है। मैं बोला मैं स्कूल नहीं जा सकता, मेरे पास टाइम नहीं है। तो आखिरी वो रात जो वीडियो ऐसे ही मजाक से खींच रहा था, तो उस समय उन्होंने कहा कि अरे आपको बॉस को बता दो ना, बेटी का स्कूल का कार्यक्रम है, वो छुट्टी दे देगा। तो मैंने कभी शायद कहा था कि हमारा प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहेगा तो हम लोग मर्जी से थोड़ी घूम सकते हैं, विदेश वगैरह घूमना ये सब नहीं होते हैं। तो कहीं कहीं तो वो बॉस मतलब प्रधानमंत्री <laughs> तो वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री बॉस मानेगा अगर बेटी का नाम लेगा तो <laughs> ये कहा था।
लेकिन ये तो पूरी दुनिया जानती है कि मोदी जी अपने मंत्रियों को न सोने देते हैं न आराम करने देते हैं, बहुत काम देते हैं।
तभी तो देश तरक्की हो रहा है आज। <laughs> अगर अगर कांग्रेस के समय में या पूर्व में, आपको पता है मिनिस्टर लोग गर्मियों में छुट्टी में जाते थे, यूरोप में फैमिली लेके जाते थे और कहीं हॉलीडे करते थे। दो हज़ार चौदह के बाद ये छुट्टी हॉलीडे शब्द तो मेरा डिक्शनरी से गायब हो गया, क्योंकि अभी इतना काम करना है जी, इतना काम करना है। पी एम का एक मिनट वो नुकसान नहीं करते हैं, हम लोग कैसे हम लोग बर्बाद कर सकते हैं टाइम को। इसलिए अभी तो देश को दो हज़ार सैंतालीस तक अमीर बनाने का, पूरा शक्तिशाली ताकतवर देश बनाने के लिए मोदी जी ने जो नींव रखा है, आगे चल रहा है, वो पूरा करना है। तो हम जैसे लोगों को तो बाकी चीज़ छोड़ना होगा और पूरा देश की जनता को एक साथ मिलकर के सिर्फ देश हित में ही काम करना होगा।
आज हमने मुकदमा चलाया कानून मंत्री kiren rijiju पर। किरण जी ने आपसे पूछा चाइना के बारे में, सेंसिटिव सब्जेक्ट है, लॉ के बारे में बहुत सेंसिटिव सब्जेक्ट है, आपके टाइम के बारे में, सोशल मीडिया एक्टिविटीज़ के बारे में, और अच्छी बात है कि आपने हर सवाल का बेबाकी से खुलकर जवाब दिया। अब वक्त है आपकी अदालत में आज के जज दिवाकर के फैसले का।
श्री kiren rijiju ने अपने ऊपर लगाए गए सारे सवालों का बहुत ही मजबूती से, बहुत ही साफगोई से जवाब दिया है। यह बात ज़रूर है कि वह सुर्खियों में बने हुए हैं, लेकिन अभी ऐसा कुछ आलम चल रहा है कि लोग सही बात कहने से भी कतराते हैं कि लोग क्या कहेंगे, इस भय से लोग चुप्पी साध लेते हैं। यदि हमारे संविधान में कॉलेजियम सिस्टम का प्रावधान नहीं था तो इसको कहने में क्या हर्ज है, ये कहना चाहिए, जनतंत्र है, इस पर चर्चा हो। यदि बेसिक स्ट्रक्चर की परिभाषा नहीं तय है तो उस पर भी चर्चा होनी चाहिए। अदालत में जनता के वकील ने कहा कि आपने सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं की है, इसलिए आपको उनकी सेंसिटिविटीज़ का उतना अंदाज़ा नहीं, ये आरोप आप पे लगाया गया। पर अदालत इसे कमजोरी का लक्षण नहीं मानती, क्योंकि आप इंसाइडर बन जाते हैं तो सुधार करने की सोच ही नहीं सकते हैं। kiren rijiju साहब ने स्टॉकहोम सिंड्रोम का शिकार नहीं हुआ। यदि अदालत में कुछ बड़े नामी गिरामी वकीलों की ही चलती है, स्टार सिस्टम बना हुआ है, और बहुत सारे ऐसे जज हैं जो ऐसी ऐसी टिप्पणियां कर देते हैं जो उनकी फाइनल वर्डिक्ट में आता ही नहीं, आती ही नहीं वो टिप्पणियां। उसको कहने में क्या हर्ज है, कहनी चाहिए ये सब बात। और एक और बात कि जो लोग जैसे कमिटेड जुडिशरी की बात करते थे, एक ही झटके में तीन तीन बड़े जजों को सुपरसीड करके अपने मन माफिक मन मुताबिक जज को चीफ जस्टिस बनाते थे, उनको ये सब आरोप लगाने से पहले कुछ सोचना चाहिए। अदालत उनको बाइज्जत बरी करती है एक शर्त के साथ कि जिस तरीके से उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के को आज कि नॉर्थ ईस्ट के लोग उतनी ही अच्छी हिंदी बोलते हैं जितनी कि हम बोलते हैं, इसको जो परिभाषित किया है, नॉर्थ ईस्ट की नई एक छवि दी है, उसको आगे बढ़ाएंगे और न्याय को सहज, सुलभ, सुगम बनाने का जो प्रयास है उसको जारी रखेंगे। धन्यवाद।
मुझे यकीन है कि kiren rijiju ने आज जिस बेबाकी के साथ बात की है वो जीवन भर इसी सफाई के साथ बिना डरे अपनी बात कहते रहेंगे, देश को आगे बढ़ाने के काम में लगे रहेंगे और जो उन्होंने सपना देखा है दो हज़ार सैंतालीस के भारत का, वो सपना जरूर पूरा होगा। हम मिलेंगे आपसे आपकी अदालत में अगले सप्ताह एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।